कहते हैं prevention is better than cure यानी बचाव उपचार से बहतर है मेरा इशारा यहाँ कोरोना वाइरस की तरफ है जिसको दुनिया में दहशत मचाते तीन महीने होने वाले हैं और अभी तक कोई vaccination या antidote नहीं मिल पाया है यह जान लिवा वाइरस भारत में भी अपना कहर फैला रहा है दिन भर दिन अलग-अलग राजियों में नए मामले सामने आ रहे हैं क्योंकि कोरोना वाइरस का अभी तक कोई उपचार नहीं मिला इसलिए इस बिमारी से लड़ने के लिए दो ही हत्यार है जानकारी और बचाव सबसे पहले मैं बात करूँगी इंडिया की करेंट अपडेट्स को लेकर इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें क्योंकि इस वीडियो में आपके मन में चलने वाले बहुत से सवालों के जवाब मिल जाएंगे इंफरमेशन अच्छी लगे तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दीजिए आपके सपोर्ट के बिना इस तरह की अवेरनेस वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है बात करते हैं भारत में बढ़ रहे केसिस को लेकर इस समय दुनिया भर में लगबग सवालाख लोग इस वाइरस की चपेट में हैं और 4000 से जादा मौते हो चुकी है चीन से शुरू हुआ कोरोना का कोहराम भारत के लिए भी उतना ही खतरा बन चुका है भारत में इस वक्त कोरोना वाइरस से संक्रमित लोगों का आकड़ा 47 पहुंच गया है स्क्रीन पर आपको इसका स्टेट वाइस ब्रेकड़न अभी देखने को मिल रहा है दोस्तों डरना नहीं है पर हमें अपने राज्यों और अपने आसपास के बारे में जागरुक रहना जरूरी है और साथ ही आसपास वालों को जागरुक करना भी अगर कोई जानकारी आपको है तो उस जानकारी को अपने सगे संबंदियों के साथ भी शेयर करे पर खबर वही शेर करें जो वास्तव में हो रूमर्स का शिकार ना बने अब सवाल आता है कि कोरोना वाइरस का टेस्ट कब करवाएं मैं जानती हूँ इस मौसम में खासी जुखाम आम है तो क्या पहली छीक आते ही टेस्ट करवाने चले जाएं तो इसका जवाब है नहीं कोरोना के कुछ खास लक्षन होते हैं पर ऐसा जरूर है कि 80% of the time कोरोना वाइरस पेशेंट को वही सिम्टम्स होते हैं जो एक नॉर्मल फ्लू वाले पेशेंट को होते हैं अब देखते हैं कि इस वाइरस के लक्षन हैं क्या पहला अचानक आपको 23 बुखार आए और सास लेने में तकलीफ हो दूसरा बहुत जादा सूखी खासी और जुखाव हो ध्यान दे सूखी खासी तीसरा किट्नी और लीवर में तकलीफ हो चौथा निमोनिया के लक्षन सामने आएं इन सिम्टम्स का आप ध्यान रखे पैनिक नहीं करना है जागरुक और अवेर रहने की ज़रूरत है सब इसी कोशिश में है कि जल्दी से ये महमारी खतम हो जाए तो आखिर कोर्णा का खत्रा कब तक खतम होगा आम तोर पर बागी के वायरिसे 35 डिग्री से उपर मर जाते हैं भारत में सर्दी का मौसम जा रहा है पर अभी तापमान उतना बढ़ने में टाइम है तो कोर्णा का वायरस कितने तापमान पर जिन्दार रहता है या दिकारित तोर पर किसी को नहीं मालूम तो तेज गर्मी में ये मर जाएगा इसकी पुष्टी गर्मिया आने पर ही हो पाएंगी एक बात और समझे कि कोर्णा वायरस के रिसर्च अभी शुरुवाती दौर्प में ही है अब बात करते है कि किस उम्र के लोगों को इस वायरस से सबसे अधिक खत्रा है देखिए किसे भी रोग का असर उन लोगों पर जादा पड़ता है जिनके शरीर की प्रती रोधक शमता यानि की इम्यूनिटी कम है ऐसे में अभी तक उपलब्द आंकडो के अनुसार ये बिमारी पचास साल से अधिक उम्र के मरीजों के लिए जादा घातक है लेकिन असर नहीं है कि पचास से कम उम्रवालों को ये वाइरस संक्रमित नहीं करेगा केरला में कल ही तीन साल की बच्ची कोरोना वाइरस बॉस्टेफ पाई गई है अब सबसे एहम सवाल क्या संक्रमित होते ही मौत निश्चित है कोरोना वाइरस को लेकर ऐसे कन्फूजन की सबसे बड़ी वजा है अधूरी जानकारी जितने लोग पीडित होते हैं उन में से अधिक ठीक हो रहे हैं मरने वालों की संक्या संक्रमन का लगभग 2% ही है लेकिन इस बात पर गौर करने की जरूरत है कि ये फैलता बहुत जल्दी है एक लाग से जादा लोग इससे संक्रमित हो चुके हैं और ये 115 देशों तक फैल चुका है जरूरत है कि बस हम इसको टाइम रहते डिटेक्ट कर ले और टाइम पर इलाज हो जाए तब ही कहा जा रहा है अवेर रहना ही इसके लिए सबसे बड़ी रोग थाम है दोस्तों जल्द ही मैं अपने चानल का नाम चेंज कर रही हूँ नया चानल नहीं बस नया नाम तो प्लीज अपना सपोर्ट बनाए रखे और अगर अभी तक आपने मेरे चानल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो वेट किस चीज किये जल्दी से कर लीजे तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में